विद्या संबल योजना क्या है ये और इसको कब लागू किया गया है? तो राज्य सरकार के द्वारा, मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत के द्वारा विद्या संबल योजना आज ही के दिन यानी 1 अप्रैल 2021 को इस योजना को शुरू करने का ऐलान किया गया है। बजट 2021 और 22 में भी इस की घोषणा की गई थी। देखिए कैसे होगा अस्थायी शिक्षकों का चयन, कैसे 14 बिंदुओं पर शपथ पत्र लिया जाएगा और कैसे इन सेवानिवृत्त जो शिक्षक हैं उनको मौका दिया जाएगा, इसकी संपूर्ण जानकारी आपके इस video में। नमस्कार, स्वागत आप सभी का एजुकेशन चैनल में। सरकारी स्कूल, कॉलेज, छात्रावासों में रिक्त शिक्षकों के पदों की वजह से जो विद्यार्थियों की पढ़ाई प्रभावित होने की समस्या है, इसी को देखते हुए राज्य सरकार ने 1 अप्रैल से 2021 विद्या संबल योजना को शुरू करने का ऐलान किया है। इस योजना के तहत अब जिला कलेक्टर की अध्यक्षता में बनने वाली समिति जो है अस्थायी तौर पर शिक्षकों की नियुक्ति करेगी और इसके अंतर्गत करीब दस हजार से अधिक बेरोजगारों को इस योजना के अंतर्गत पूरा पूरा लाभ मिलेगा या फायदा मिलेगा। आप कह सकते हैं सैलरी अगर आप देखें तो 21 से साठ हजार तक की ये सैलरी है। वित्त विभाग ने तृतीय श्रेणी अध्यापक से लेकर के और आचार्यों तक के लिए प्रति घंटों के हिसाब से इनको, इनकी जो मानदेय राशि है वो दी है और सेवानिवृत्त जो कर्मचारी हैं उनको मौका मिलेगा। यानी कि शिक्षक लगाने के लिए नए अभ्यर्थियों के साथ साथ जो सेवानिवृत्त जो शिक्षक हैं उनको भी मौका दिया जाएगा और हर ब्लॉक से करीब तीन शिक्षकों का चयन किया जाएगा और उसके बाद इनकी वरीयता क्रम के आधार पर अस्थायी नियुक्ति के आदेश जो होंगे वो जारी होंगे। इसके अंदर चौदह बिंदुओं पर लेंगे शपथ पत्र। ये क्या है? देखिए, वित्त विभाग ने स्पष्ट कर दिया कि जो अस्थायी शिक्षकों की ओर से कई बार स्थायी नियुक्ति का दावा भी कर दिया जाता है, तो ऐसे में इन शिक्षकों से नियुक्ति से पहले ये चौदह बिंदुओं का एक शपथ पत्र होगा वो भरवाया जाएगा, ताकि जब स्कूल, कॉलेज और छात्रावास के जो रिक्त पद हैं उस पर अगर स्थायी शिक्षकों की नियुक्ति होए तो इनको जो अस्थायी शिक्षक है उनको पद से ही आसानी से हटा सकें। ये चौदह बिंदुओं के शपथ पत्र है, वित्त विभाग ने इसे स्पष्ट कर दिया है और ये स्पष्ट है। इनकी सैलरी के बारे में मैंने बता दिया, साथ ही साथ सेवानिवृत्त जो कर्मचारी है उनके बारे में भी इसमें बताया गया है कि हर ब्लॉक से यानी तीन शिक्षकों का चयन किया जाएगा और उसके बाद में वरीयता के आधार पर इस जो है अस्थायी नियुक्ति के जो आदेश हैं वो दे दिए जाएंगे। अब कैसे अस्थायी शिक्षकों का चयन होगा उसके बारे में बात करते हैं।
क्या शर्तें होंगी अस्थायी शिक्षकों के चयन के बारे में? तो देखिए, शैक्षिक सत्र जब शुरू होगा तो उससे पहले सभी स्कूलों और कॉलेजों के मुख्यालयों को रिक्त पद की सूचना जो होगी वो भेजनी होगी। रिक्त पदों की संख्या के आधार पर ही अभ्यर्थियों से फिर ये आवेदन मांगे जाएँगे और शैक्षिक अंकों के आधार पर यानी मेरिट जो सूची है वो जिलों में जिला कलेक्टर की अध्यक्षता में गठित जो समिति होगी उसके द्वारा करेंगे। इसके बाद चयनित जो अभ्यर्थियों की सूची होगी उसको ये जारी करेंगे और विशेष जो परिस्थितियों में तय जो राशि है उस पर संस्था प्रधान जो है वो अस्थायी शिक्षकों की नियुक्ति कर सकेंगे। तो ये 1 अप्रैल 2021 से लागू हुई है। आज ही के दिन 1 अप्रैल 2021 से विद्या संबल योजना। देखिए, कंपटीशन के हिसाब से जो ये योजना है बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सी योजना है राज्य सरकार के द्वारा चलाई गई है और इसकी क्या विशेषता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और अक्सर एग्जाम में इससे संबंधित जो प्रश्न है वो पूछ लिए जाते हैं। कंपटीशन के हिसाब से आप देखिए तो करंट्स का अपना बहुत महत्वपूर्ण स्थान है और अक्सर एग्जाम के अंदर इससे संबंधित जो करंट्स है वो पूछी जाती है। दस हजार से अधिक बेरोजगार जो शिक्षक है उनको इसमें फ़ायदा मिलेगा और इनकी सैलरी के बारे में बताया हुआ है कौन कौन सी सैलरी है किन को दिए जाएँगे, तो ये बहुत ज़रूरी है। देखिए, 1 अप्रैल 2021 आज ही के दिन उड़ीसा का स्थापना दिवस भी है, तो ये भी आप जरूर याद रखें। आज के इस टॉपिक में बस इतना ही है। आपको video कैसी लगी ज़रूर आप बताएँ और कमेंट्स करके बताएँ। video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। video देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।